नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जानेंगे द्विवेदी युगीन उपन्यासों की विशेषताएँ, जो एक महत्वपूर्ण प्रश्न बनकर बोर्ड परीक्षाओं में आता है। क्या पूछा जाता है? द्विवेदी युगीन उपन्यासों की चार विशेषताएँ बताइए, या फिर बनकर आता है द्विवेदी युगीन उपन्यासों की दो विशेषताएँ व दो लेखक अर्थात उपन्यासकारों व उनके उपन्यासों के नाम बताइए। तो आप ध्यान से देखना, द्विवेदी युगीन उपन्यासों की विशेषताएँ। सबसे पहली है राष्ट्रीयता की भावना। इस काल की उपन्यासों में राष्ट्रीयता की भावना प्रबल रूप से दिखाई देती है। इस काल के लेखकों ने पौराणिकता व ऐतिहासिकता को भी राष्ट्रवाद से जोड़ दिया। जो द्विवेदी युगीन उपन्यास हैं उसमें काय की भावना दिखाई देती है, उपन्यासों में राष्ट्रता की भावना दिखाई देती है। नव युवकों को जगाने के लिए, नव युवतियों को जगाने के लिए तथा इनके भीरूपन को दूर करने के लिए अधिक से अधिक राष्ट्रीयता की उपन्यासें लिखी गई। अनुदित व मौलिक उपन्यास। इस काल में कुछ लेखकों ने अनुदित तो कुछ लेखकों ने मौलिक और कुछ लेखकों ने दोनों प्रकार के उपन्यास लिखे। अनुदित मतलब अनुवाद, दूसरे की उपन्यास को अन्य भाषा में अनुवाद कर दिया, और मौलिक मतलब जो स्वयं के द्वारा रचित है। तो इस काल में दोनों प्रकार की उपन्यासों का बोलबाला रहा। तिलिस्मी तथा अय्यारी उपन्यास। राष्ट्रवाद के बाद उपन्यास कौन सी लिखी गई? तिलिस्मी व अय्यारी। इस काल की उपन्यासों में तिलिस्मी, अय्यारी, जासूसी, रोमानी, फैंटेसी प्रकार की उपन्यासों के साक्षात दर्शन होते हैं। अर्थात कोई भी विषय इनसे अछूता नहीं रहा। तिलिस्म मतलब जादुई, अय्यारी आदि मतलब इनमें तिलिस्म अर्थात रहस्य का ज़्यादा समावेश है। फिर है सामाजिक उपन्यास। इस काल में समाज को जगाने वाले उपन्यास लिखे गए। अर्थात इस काल में लोगों को अंधविश्वासों से जगाने के लिए, नारी के प्रति अपनी दिशा बदलने के लिए, देश के प्रति अपनी दिशा बदलने के लिए तथा मजदूरों, किसानों के प्रति अपना नजरिया बदलने के लिए उपन्यासें लिखी गई। बड़ी मात्रा में लिखे गए, जिनमें अंधविश्वासों, नारी बंधन, रूढ़ियों का विरोध किया गया। तो आप ध्यान से इसको पढ़ना तथा इसके नोट्स बना सकते हो आप। तो द्विवेदी युगीन उपन्यासों में कौन कौन है? किशोरी लाल गोस्वामी, जिनकी है लीलावती आदर्श सती। देवकी नंदन खत्री का है काजल की कोठरी और अनूठी बेगम, ये इधर इनके उपन्यास हैं। देवकीनंदन खत्री की एक और उपन्यास है चंद्रकांता संतति, जिनका नाटक आप टीवी में हमेशा देखते रहते होंगे। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।